अगर आप एक डायबिटिक पेशेंट है तो हो सकता है डॉक्टर आपको ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर सकता है। तो हम बात करें UDAPA M tablet के बारे में। इसे कब लेना चाहिए आपको, क्या इसका डोज होता है, क्या साइड इफेक्ट देखने को मिलता है, अगर आप जानना चाहते हैं तो बने रहें तक। UDAPA M tablet इसे जो बनाता है वह यूएसबी लिमिटेड है और इसका जो पैक है वह टेन टैबलेट का कॉस्ट वन फिफ्टी नाइन रुपीज़, जिसके अंदर दो मॉलिक्यूल है, डापाग्लिफ्लोजिन है और प्लस मेटफॉर्मिन है। तो इसका इस्तेमाल टाइप टू के डायबिटिक में किया जाता है। अगर आप अगर आपको टाइप टू डायबिटिक हो जाता है तो हो सकता है ये सीरियस कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं, जैसे कि आप अंधेपन के शिकार हो सकते हैं, आपके नर्व डैमेज हो सकते हैं, हो सकता है पैरालिसिस हो सकते हैं, सीरियस कॉम्प्लिकेशन हार्ट अटैक या स्ट्रोक आ सकता है या हॉस्पिटलाइज होना भी हो सकता है। ये सारे सीरियस कॉम्प्लिकेशन आते हैं जब अगर आपका डायबिटीज़ बढ़ता है तो उसी को रिड्यूस करने के लिए, उसे मेंटेन करने के लिए डॉक्टर आपको इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। तो इसे आपको रेगुलर लेना चाहिए और अगर आप इसे ले रहे हैं तो इसके साथ में ये दो एक्टिविटीज़ ज़रूर ऐड करें, जैसे कि पहला जो है आप एक्सरसाइज करें दिन भर, जैसे कि दिन भर नहीं, दिन में एक बार आप 10 से 15 मिनट करें। इसके साथ में दो एक्टिविटी आप ज़रूर ऐड करें। पहला है एक्सरसाइज, जिसमें आप running, swimming, cycling, weight lifting, yoga, ये दिन में एक बार करें, 10 से 15 मिनट करेंगे तो भी आपके लिए काफ़ी रहेगा, लेकिन करें ज़रूर। और दूसरा है आपको डाइट फॉलो करना। डाइट फॉलो में आपको हर स्वीट वाली जो प्रोडक्ट रहते हैं उसे अवॉइड करना है, जैसे कि मिठाई हो गया, लस्सी हो गया, सॉफ्ट ड्रिंक हो गया, जंक फूड, फास्ट फूड अगर आप लेते हैं तो उसे भी बंद करें ताकि आपको बहुत जल्दी इसका फ़ायदा मिलने लगे। जैसे टी वगैरह लेते हैं तो उसको भी अवॉइड करें आप। तो इस मेडिसिन को आपको रेगुलर लेना है। मोस्टली डॉक्टर से ओडी बोलते हैं, हो सकता है आपकी समस्या में डॉक्टर ट्वाइस भी बोले जब आपका हाई जल्दी हो जाता है। तो ये जो कि आपका जो ग्लूकोज का प्रोडक्शन रहता है उसे कम करता है, उसके प्रोडक्शन और ऑब्जर्वेशन में, और ये साथ में एक्सेसिव जो ब्लड शुगर लेवल रहता है उसे रिमूव करने में मदद करता है यूरिन के थ्रू। तो जिसकी वजह से क्या होता है कि आपका पोस्ट मील और आफ्टर मील जो आपका ये शुगर बढ़ता है वह कंट्रोल में रहता है। तो इंसुलिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है जो ये प्रोडक्ट करने में मदद करता है आपकी पैंक्रियाज के थ्रू। तो बहुत ही अच्छा है, अगर आप ले रहे हैं तो डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। इसके डोज को चबाना नहीं है, क्रश नहीं करना है, डायरेक्ट पानी के साथ में आपको निकलना है और सेम समय हर दिन लें। इसे तब तक दिया जाता है जब तक कि आपकी समस्या बनी रहती है, कभी-कभी वन मंथ, कभी-कभी आपको दो मंथ, कभी-कभी सालों तक, जब तक ये कंट्रोल ना रहे। तो अगर आप खुद से लेंगे, बिना डॉक्टर की सलाह से लेंगे तो हो सकता है आपका ब्लड शुगर कम हो सकता है, जिसकी वजह से आपको कमजोरी, चक्कर जैसा महसूस हो सकता है, आपको डायरिया, डिसेंट्री जैसा फील हो सकता है, पेट में गैसेस हो सकता है, स्किन रैशेस हो सकता है, आपको थरथरी लग सकती है, कमजोरी जैसा महसूस हो सकता है, बैक पेन हो सकता है। ये सारे कॉमन साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में देखने को मिल सकते हैं।
तो अगर वीडियो ज़रा से भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें या जानकारी अपने दोस्तों में शेयर करें। इस डोज को चबाना नहीं है, क्रश नहीं करना है, डायरेक्ट पानी के साथ में निकलना है, क्योंकि इसे समय समय पे यह अपने आप ही जहाँ पे इसको पिघलना रहता है वहाँ पे जाके आराम से पिघलती है और आपको आराम दिलाती है। अगर आप इसे पहले ही कुचल देंगे तो ये उतना वर्क नहीं करेगा, इसलिए डॉक्टर बोलते हैं इसे डायरेक्ट निकलना है, इसे ब्रेक नहीं करना है और इसे चबाना नहीं है।